नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका abhishek tutorial पे स्वागत करता हूं। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। जैसा कि बहुत लोग का लगातार कमेंट आ रहा था, कुछ लोग कॉल कर रहे थे कि सर जो ये ग्रेसिंग Marks है, किस सब्जेक्ट में ग्रेसिंग Marks मिलता है और किस सब्जेक्ट में ग्रेसिंग Marks नहीं मिलता है, और ये जो एक्स्ट्रा Marks बिहार सरकार देने वाली है, बिहार बोर्ड देने वाली है इंटर परीक्षार्थियों को, और इसका फ़ायदा मैट्रिक वालों को ही मिलेगा, तो वो किस तहत मिलेगा, यानी कि ग्रेसिंग Marks क्या है और एक्स्ट्रा Marks अलग-अलग है या एक ही है, तो ग्रेस Marks किस सब्जेक्ट में मिलेगा और एक्स्ट्रा Marks किस सब्जेक्ट में मिलेगा। तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। बहुत लोग बोल रहे थे सर हिंदी में ग्रेस Marks मिलेगा या नहीं मिलेगा, इंग्लिश में मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो बहुत सारी टेंशन थी छात्रों की जो लगातार कमेंट कर रहे थे। तो मैं सोचा कि एक एक कमेंट करके जवाब देने से अच्छा है मैं इस पर एक स्पेशल वीडियो बना देता हूँ, इसलिए मैंने सारी जानकारी इकट्ठा की और सोचा कि अपने व्यूअर्स को एक अच्छी जानकारी दे दूँ ताकि उनका टेंशन जो है वो ख़त्म हो जाए। तो आपको पता है कि यहाँ पे बिहार बोर्ड की सारी अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाती है। तो अगर आप चैनल पे पहली बार हैं, वीडियो पहली बार देख रहे हैं, तो वीडियो को लाइक तो करना ही और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि बिहार बोर्ड की अपडेट आपको ऐसे ही मिलती रहे। आपको ये भी बता दें कि इस चैनल पे जो इंटर का एग्ज़ाम तो अब ख़त्म हो गया है, आगे जो ग्रेजुएशन में एडमिशन की प्रक्रिया होगी वो सारी प्रक्रिया सभी यूनिवर्सिटी की, बिहार में जितने भी यूनिवर्सिटी हैं, ठीक है, चाहे वो पाटलिपुत्र हो, मगध हो, सभी का जानकारी आपको इस चैनल पे दे दिया जाएगा। तो आइए यहाँ से वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं कि आप लोगों का ग्रेसिंग Marks और एक्स्ट्रा Marks क्या है। सबसे पहले बात करें कि एक्स्ट्रा Marks की, तो एक्स्ट्रा Marks जो है वो बिहार बोर्ड की तरफ से पहले ही जारी कर दिया गया है। मैंने कई वीडियो में भी बताया है कि बिहार बोर्ड की तरफ से इस बार सभी को एक्स्ट्रा Marks दिए जाएंगे। वो किस बेसिस पे दिए जाएंगे ये जान लेते हैं। देखिए, एक्स्ट्रा Marks जो किया गया है उसे आप बोनस Marks समझ लेते हैं, यानी कि यहाँ पे जिस परीक्षार्थी ने पेपर अच्छा लिखा है और ओवरऑल अच्छा उनका परफॉर्मेंस रहा है, तो परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको एक्स्ट्रा Marks दिए जाएंगे। यानी एक्स्ट्रा Marks जो है वो हर परीक्षार्थी का अलग-अलग हो सकता है, किसी को ज़्यादा तो किसी को कम, डिपेंड करता है उसकी कॉपी कैसे लिखी गई है, उसने अटेम्प्ट ऑफ क्वेश्चन कितने किए हैं, वो सब कुछ उसकी राइटिंग पे डिपेंड करते हैं और उसने कैसे लिखा है। बहुत लोगों ने ये भी क्वेरी कर रहा था कि सर आ, मैंने जब कॉपी लिखे हैं तो बीच में सीरियल नंबर क्वेश्चन नहीं डाले हैं, तो क्या इससे एक्स्ट्रा Marks पे इफेक्ट पड़ता है? जी हाँ, बिल्कुल पड़ता है। एक्स्ट्रा Marks जो होता है वो कॉपी का शेड्यूल देखकर ही पता चलता है कि आपने कॉपी कैसे लिखी है, तो इस पे डिपेंड करता है। यहाँ पे पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, सारी जानकारी देने जा रहा हूँ मैं इसी में।
Unacademy लेकर आ गया है India largest scholarship test for NEET UG. Her Sunday की तरह इस संडे भी 21 फरवरी को सुबह 11 बजे यह स्कॉलरशिप कॉन्टेस्ट होने जा रहा है, जिसमें आप लाइव पार्टिसिपेट कर सकते हैं और खुद का रैंक देख सकते हैं कि इंडिया के टॉप स्टूडेंट के बीच आपकी क्या रैंक है और क्या वीकनेस है। सब कुछ इसमें शामिल होने के बाद आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे स्कॉलरशिप की टेस्ट की बात करें तो सिलेबस में क्लास इलेवेंथ, क्लास ट्वेल्थ और क्लास थर्टीन का सिलेबस आपके स्क्रीन पे है। जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री सारे सिलेबस आप देख लेंगे। इसी सिलेबस से आपके क्वेश्चंस वहाँ पे पूछे जाएंगे। बात करें यहाँ पे ये टेस्ट के लिए इनरोल कैसे हो सकते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है। क्लास 11, क्लास 12, क्लास 13 किसी भी क्लास के लिए आप इनरोल कर सकते हैं। डेट याद रखेंगे 21 फरवरी सुबह के 11 बजे। टेस्ट फॉर्मेट की बात करें तो यहाँ पे 75 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा और 28 क्वेश्चंस होंगे। सेपरेट कॉन्टेस्ट होगा 11, 12 एंड 13 के लिए। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एक और मौका यहाँ पे all India ranker summit for NEET UG and IIT JEE के लिए मिल रहा है, जो कि होने जा रहा है 20 फरवरी और 21 फरवरी को। तो आप इसमें आज ही शामिल हो। नीचे आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और इसमें Referral Code ABHISHEKTUTORIAL डालकर आप इनरोल कर सकते हैं। डेट याद रखेंगे 20 फरवरी एंड 21 फरवरी को सुबह के 10 बजे। तो आज ही जुड़े Unacademy, let's crack it.
अब देखिए, ऐसा नहीं है कि जिसने सिर्फ सीरियल वाइज लिखा है उसी को एक्स्ट्रा Marks मिलेंगे। एक्स्ट्रा Marks उन्हें ज़्यादा मिल सकते हैं। जैसे किसी को अगर 10 एक्स्ट्रा Marks मिल रहे हैं तो उसे 15 से 20 मिल सकते हैं। ये बेनिफिट होगा जिन्होंने सीरियल वाइज लिखे हैं और सभी क्वेश्चन के आंसर परफेक्ट रूप में दिए हैं, जो आपका वर्ड लिमिट है उस अनुसार से दिए हैं, तो उनको एक्स्ट्रा Marks जो है इस तरीके से मिलेंगे। आप कंफर्म हो गए एक्स्ट्रा Marks के बारे में। फिर भी एक्स्ट्रा Marks के बारे में कोई भी अगर क्वेरी रह गई है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कर दें, मैं अगले वीडियो में ज़रूर शामिल कर दूंगा। तो वीडियो तभी मिल पाएगी जब आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे, तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि नेक्स्ट वीडियो मैं दूं तो आपको वो जानकारी जो आप कमेंट किए हैं वो आपको मिल सके। बात करते हैं ग्रेस Marks का। ग्रेस Marks जो है वो किस सब्जेक्ट में आपको कितना मिलेगा। सबसे पहले आपको ये बता दें कि ग्रेस Marks जो है उस परीक्षार्थी को दिया जाता है। ग्रेस Marks का मतलब होता है कोई परीक्षार्थी अगर फेल कर रहा है तो उसे ग्रेस Marks देकर पास किया जाता है। ठीक है, ग्रेस Marks अलग है और एक्स्ट्रा Marks अलग है। जैसे मान लीजिए कि आपका किसी पेपर में 30 नंबर पासिंग है, मैथ्स का मान लीजिए कि 30 नंबर पासिंग स्कोर है और आपका Marks जो है 20-22 बन रहा है, तो उसमें अगर आपको 8 नंबर देकर 30 नंबर दे दिया जाए तो अगर आप 30 नंबर लेकर पास हो जाते हैं तो उसे बोलते हैं ग्रेस Marks. ठीक है, तो अगर आपको फेल होने का डर है तो उनके लिए ग्रेस Marks जो है वो बेनिफिशियल होते हैं। ठीक है, अगर आप कंफर्म हो कि आप पास हो जाओगे तो ग्रेस Marks नहीं, आपको एक्स्ट्रा Marks पे ध्यान देना चाहिए। एक्स्ट्रा Marks जो बिहार गवर्नमेंट देने वाली है, बिहार बोर्ड देने वाली है। बात करें कि किस सब्जेक्ट में ग्रेस Marks मिलता है और किस सब्जेक्ट में नहीं मिलता है।
ऐसे तो बात करें तो सभी सब्जेक्ट में ग्रेस Marks देने का प्रावधान है इस बार, लेकिन लैंग्वेज पेपर जो है, लैंग्वेज पेपर जो हो गया आपका हिंदी और इंग्लिश, ये लैंग्वेज पेपर होता है। तो लैंग्वेज पेपर में बिहार बोर्ड की गाइडलाइन जो है, पिछली गाइडलाइन कि आपको लैंग्वेज पेपर में 100% पास होना है, क्योंकि लैंग्वेज पेपर में आपको ग्रेस Marks नहीं दिए जा सकते हैं। ठीक है, अगर लैंग्वेज पेपर में आप फेल हैं तो आपको फेल कर दिया जाएगा। लेकिन ये आपका पिछले बार का अपडेट था, लेकिन इस बार का जो अपडेट है, अगर आप लैंग्वेज पेपर में फेल कर रहे हैं तो आपको ग्रेस Marks तो नहीं दिया जाएगा, लेकिन जिस वक्त कॉपी जांच होती है उसी वक्त आपको पास कर दिया जाएगा। मेरी बात को समझ रहे हैं? अगर आपका लैंग्वेज पेपर में 22 Marks आ रहे हैं तो जब कॉपी जांच हो रही है तो उसी टाइम जो एग्जामिनर होगा वो आपको पास करके 30 नंबर बैठा देगा, तो वहाँ पे ग्रेस Marks देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, यानी आपके मार्कशीट पे ग्रेस Marks शो नहीं होगा। जो नियम है वो नियम भी रह जाएगा और आपका हिंदी और इंग्लिश में आप लोग पास भी कर जाएंगे। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें कि इस बार कोई भी कैंडिडेट ऐसा नहीं होगा जिसके सभी पेपर में Marks अच्छे हैं और किसी एक पेपर में Marks कम होने की वजह से या ग्रेस लगने की वजह से वो फेल हो गया। तो इस बार ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। फेल वो करेंगे जिनका सभी में परफॉर्मेंस ख़राब रहा हो, कि सभी में फेल हो, वो ही फेल करेंगे। एक या दो सब्जेक्ट में फेल करने वालों को इस बार पास कर दिया जाएगा। जैसे कि आपने देखा था कि कंपार्टमेंट का एग्ज़ाम पिछले साल नहीं हुआ था, कोरोना के लॉकडाउन के कारण सभी को Marks बढ़ा दिए गए थे। तो इस बार उसी टाइप का किया जाएगा, यानी कि कंपार्टमेंट की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, जो आपको ग्रेस Marks दिया जाता है जो हिंदी और इंग्लिश में नहीं मिलता है, नियम नहीं है देने का, उसमें आपको ग्रेस Marks जो है वो कॉपी जांच के टाइम ही दे दिए जाएंगे, यानी पास उसी टाइम कर दिया जाएगा। यानी यहाँ पे बिहार बोर्ड का सीधा निर्देश है कि किसी की कॉपी को फेल नहीं करना है, उसने कुछ भी लिखा है तो पासिंग Marks तो उसे दे ही देने हैं। ठीक है, यानी कि आपको क्रॉस नहीं लगने जा रहे हैं। बात करें एक्स्ट्रा Marks की, तो एक्स्ट्रा Marks डिपेंड करता है आपकी कॉपी पे। मैं बार बार बोल रहा हूँ, ऐसे बिहार बोर्ड की तरफ से माने तो 10% का एक्स्ट्रा Marks सभी को दिया जाना है। तो 10% का एक्स्ट्रा Marks तो सुनिश्चित है कि आपको मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगर आपने कॉपी ज़्यादा अच्छी लिखी है तो मैं पहले ही वीडियो में बता चुका हूँ कि अगर आपके 270 Marks ही बन रहे हैं तो वो आपको 300 हो सकते हैं, 280 बन रहे हैं तो भी 300 हो सकते हैं, 260 बन रहे हैं तो 280 हो सकते हैं। यानी इस तरीके से आपका प्रावधान इस बार किया है कि कुल मिलाकर आपको अच्छे Marks मिलेंगे। तो I think इस वीडियो में मैं बताने वाला था ग्रेस Marks और एक्स्ट्रा Marks, तो यहाँ पे सब कुछ आपको क्लियर हो गया है। बहुत लोग बोल रहे थे सर आर्ट्स वालों को ग्रेस Marks कैसे दिया जाएगा, तो देखिए आर्ट्स के हैं या कॉमर्स के हैं, सभी को ग्रेसिंग Marks का एक ही नियम है। कोई भी कैंडिडेट अगर फेल करता है तो ग्रेस Marks देकर जिसे स्टार बोलते हैं उसे लगाकर आपको पास कर दिया जाता है। और इस बार ग्रेस Marks जो है वो सभी को मिल जाएगा, अगर किसी भी सब्जेक्ट में फेल हो रहा है तो उसे पास कर दिया जाएगा। एक्स्ट्रा Marks भी सभी को मिलेंगे, चाहे वो आर्ट्स का स्टूडेंट हो, साइंस का स्टूडेंट हो, कॉमर्स का स्टूडेंट हो। मैं पहले ही बता दिया था, इस बार ही बता रहा हूँ, सभी को एक्स्ट्रा Marks मिल जाएंगे।
टेन परसेंट किसी को मिलेंगे, किसी को फिफ्टीन परसेंट मिलेंगे, किसी को ट्वेंटी परसेंट भी मिल सकते हैं। डिपेंड करता है राइटिंग पे, कैसी कॉपी लिखी गई है, अटेम्प्ट ऑफ क्वेश्चन कितने हैं, सीरियल वाइज लिखे हैं या नहीं लिखे हैं, कितने क्रॉस लगाए हैं, ठीक है। बहुत परीक्षार्थी क्या करते हैं, बीच-बीच में कुछ लिख कर कट कर देते हैं और फिर उसे पुनः देते हैं, तो वैसे परीक्षार्थियों को Marks पे थोड़ा असर पड़ता है। लेकिन कुल मिलाकर आप सुनिश्चित रहें, आप लोग का पेपर का रिजल्ट बहुत अच्छा होने जा रहा है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। Thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब भी कर लेना।